आपका आठ जुलाई तक का current affairs है। ठीक है, लगभग चालीस बयालीस क्वेश्चन होंगे इसके अंदर। स्पीड थोड़ी तेज रहेगी क्योंकि हम current affairs भी पढ़ेंगे और ये प्री ओरिएंटेड है, प्री के हिसाब से ऑब्जेक्टिव रहेगा। ठीक है, और इन्हीं के हम लोग कुछ पॉइंट ऐसे रहेंगे जो मेंस के में हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन वो मेंस के लिए अलग से current affairs बनेगा तो आप दूंगा मैं आपको। ये स्पेशली प्री के लिए बनाया गया है। ठीक है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में है। पहला क्वेश्चन है जो आ, थोड़ा सा एक मिनट, हाँ ठीक है। Question number one, in June दो हज़ार बाईस the dash anniversary of Pradhan Mantri Awas Yojana urban P M A Y U was celebrated by the Ministry of Housing and Urban Affairs. जून दो हज़ार बाईस में आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी P M A Y U की डैश वर्षगांठ बनाई गई है। कुछ idea? P M A P M A Y U ये क्या चीज होती है?
प्रधानमंत्री आवास योजना।
ठीक है, वैसे ये मेंस का भी है, ये प्री का क्वेश्चन है, लेकिन इसी तरह क्वेश्चन आपके मेंस में भी आते हैं। जब हम योजनाओं के बारे में डिस्कस करेंगे, आपका जी एस वन जो है उसमें आपका अर्बनाइजेशन वगैरह जो कॉन्सेप्ट है उसमें आएगा। ठीक है, जितनी योजनाएं हैं समझ के चलना कि सरकार की योजनाएं बहुत इंपॉर्टेंट रहती हैं, कई बार पूछी जाएंगी आपको, तो चाहे वो साइंस की योजनाएं हो, कोई ड्राफ्ट हो, कोई बिल हो, ये सब आपको मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखने हैं। ठीक है, तो यहां पर तो सिंपल एक क्वेश्चन पूछ लिया कि भाई कौन सा है, तो इसका जो आंसर होगा वो है आंसर नंबर ए, यानी ए हमारा है सातवीं। सातवीं जो है ये वर्षगांठ बनाई गई है, किसने बनाई है? P M A Y U ने। सातवीं है प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन। अच्छा, इस ये इसका मतलब क्या है? ये जो इसमें कुछ पॉइंट्स आपको याद है, कुछ के पॉइंट्स हैं, पॉइंट्स क्या हैं इसके अंदर, मतलब योजना में कुछ आइडिया है आपको क्या है ये इसके अंदर?
सरकार मगर गरीब लोगों को घर देती है।
प्रधानमंत्री आवास अर्बन, देखिए गरीब सिर्फ गांव में नहीं होते हैं, शहर में भी होते हैं। ठीक है, और प्रॉब्लम क्या होता है कि जो लोग माइग्रेट करके आते हैं लोग, उनके रहने के ढंग से उनका इंतजाम नहीं होता है, तो वहां पर फिर सरकार जो है वो योजनाएं थी, आपने इंदिरा आवास योजना का नाम सुना होगा, बहुत सरकारों ने इस तरह की चीज दी हुई है। ठीक है, तो इसका ये है आपका प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी। अच्छा, दूसरा क्वेश्चन है, who was been declared the winner of Miss India World Wide दो हज़ार बाईस, the longest running Indian pageant outside the India. Bharat के बाहर सबसे लंबे समय तक चलने वाला भारतीय प्रतियोगिता मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड दो हज़ार बाईस की विजेता किसे घोषित किया गया है? अब देखिए ये इस तरह के सवाल बहुत आते हैं आपको, मिस मिस वर्ल्ड के ऊपर आते हैं।
हाँ सर, खुशी
ठीक है, खुशी पटेल, अनुश्रुति वस, Manushi Chhillar, none of this.
None of this लग रहा है मुझे तो।
आपने इसका लिखा है खुशी पटेल इसका आंसर है, ठीक है।
अभी जल्दी में।
अच्छा अब देखिए बात समझिए, ये देखना है कि कौन सा कंपटीशन है। बहुत सारे कंपटीशन होते हैं, ठीक है, मिस यूनिवर्स, मिस वर्ल्ड तो ये तो है ही है, एक होता है इंडिया वाला भी होता है, इंडिया से बाहर, ठीक है। इंडिया में तो तीन होते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड जो बनते हैं, Miss India, Miss Miss India Universe, Miss India World और मिस इंडिया एशिया पैसिफिक, माने फर्स्ट सेकंड थर्ड। और ये जो फर्स्ट होता है वो यूनिवर्स में आता है, मिस यूनिवर्स में आता है, सेकंड मिस वर्ल्ड में आता है और तीसरा वाला एशिया पैसिफिक में आता है, ठीक है। अब क्या होने लगा कि पीछे कुछ आ, सालों से कुछ ये ये जो कंपटीशन है ये इंडिया से बाहर का, मतलब ये इंडिया से बाहर कर रहा था, अलग है ये, ठीक है। हाँ, मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड है ये, देखो ये समझना, ये मिस इंडिया नहीं है, फेमिना मिस इंडिया आता है, ये फेमिना मिस इंडिया नहीं है, ठीक है, ये मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड है। सिर्फ कहने का मतलब है कि आपको ध्यान रखना है कि अच्छा कमीशन क्या है ना, कमीशन कई क्वेश्चन पूछ लेता है इस तरह से ना, वो कंफ्यूज कर सकता है। वो ऐसा नहीं सिंपल वो जैसा चला आ रहा था कि हाँ भाई मिस वर्ल्ड बता दो, मिस यूनिवर्स बता दो, उसी तरह हो सकता है कि इस तरह के आपको छोटे वाले कॉम्पिटिशन भी आपसे पूछ सकता है वो, ठीक है। Capstone, which was seen in the news recently, is a satellite launched by which space agency? हाल ही में खबरों में रहा कैपस्टोन किस अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा प्रक्षेपित किया गया है? नासा, ईएसए, स्पेसएक्स या रोकोसोम रोकोस्मोस? इसका आंसर है नासा, ठीक है। नासा ने ये कैपस्टोन नाम का जो है ये सैटेलाइट को लॉन्च किया है, ठीक है। इसका फुल फॉर्म है cislunar autonomous positioning system technology, ठीक है, ऑपरेशनल एंड नेविगेशन एक्सपेरिमेंट है ये, ठीक है। अच्छा, और ये लूनर ऑर्बिट में आएगा, ये जिसमें चांद जिसमें घूमता है, लूनर ऑर्बिट, चांद के ऑर्बिट में आएगा। ऑर्बिट का मतलब पता है क्या होता है ऑर्बिट? कक्ष। जैसे मान लो कि ये आपका सूरज है, क्या हो गया, ठीक है, तो ये जो ऑर्बिट हो रहा है, घूमता है, ये आपका ऑर्बिट हो जाता है इसके अंदर, ठीक है, कैपस्टोन है ये। अच्छा, अब यहां पर देखिए एक चीज आपको समझना पड़ेगा कि नासा, इसरो, ठीक है, इनके जो एक दो साल के अंदर कुछ जो खास मिशन हुए हैं, मान लो मंगल का मिशन हो गया, चांद का मिशन हो गया, ये आपको याद रखना क्योंकि मैच the following में से सवाल आपको मिल जाते हैं, ठीक है। खासकर नासा ने अलग अलग ग्रहों में भेजा है, जैसे मरकरी में भेज दिया, वीनस में भेजा है, कभी जुपिटर में भेज देते हैं, कभी तो अलग अलग टाइम पर अलग अलग उन्होंने मिशन भेजे हैं, तो वो आप याद रखिएगा, उसको जीके के साथ समझ लीजिएगा, कभी करंट हो जाता है, कभी जीके होता है, ठीक है। खासकर वो मार्स में बहुत भेजता है, वो अपॉर्चुनिटी गया है, कई गए हुए हैं। इसरो के भी हाल फिलहाल में बहुत सारे जो है मिशन जा रहे हैं, ठीक है, नजर रखनी कौन कौन सा मिशन है और खासकर कौन सा आपका रॉकेट लॉन्च है। पीएसएलवी अभी पढ़ेंगे, पीएसएलवी, ठीक है, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक है। अब ये रॉकेट होता है, ये ये सैटेलाइट नहीं है, ये रॉकेट है, ये सैटेलाइट को लेके जाएगा, ठीक है, पीएसएलवी है। इसी का बड़ा भाई है जीएसएलवी, ठीक है। ये छोटा छोटा गाड़ी, बस ये मोटरसाइकिल है, ये कार है, ज्यादा पावरफुल है ये, ये बड़े बड़े सैटेलाइट को लेके जाता है, ठीक है। तो आपको ये समझना है कि अगले एक साल के अंदर जो भी इसरो लॉन्च करेगा सैटेलाइट्स को, तो किस तरह के सैटेलाइट लॉन्च किए हैं, किस देश की सैटेलाइट लॉन्च किए हैं, पीएसएलवी कौन से नंबर का था, कौन से आते हैं, जैसे पीएसएलवी सी थर्टीन होगा या फिफ्टी थ्री हो गया, फिफ्टी फाइव हो गया, जो भी हो गया, जो पॉइंट रहेंगे वो याद रखना है। और वो जीएसएलवी ने भेजा है कि पीएसएलवी ने भेजा है, इस पर भी ध्यान रखना है आपको। यही चार पांच चीजें हैं जिसको नजर रखनी है जो क्वेश्चन में आपके आ जाएंगे। एक और खासियत है जो इस क्वेश्चन में है, आप यार स्पेस एक्स देख रहे हो यार, स्पेस एक्स किसकी कंपनी है?
अरे
स्पेस एक्स किसकी कंपनी है? एलॉन मस्क की, ठीक है।
एलन मस्क
और ये प्राइवेट कंपनी है, नासा, इसरो ये सब सरकारी कंपनी है।
प्राइवेट है।
स्पेस एक्स पहली ऐसी जो प्राइवेट कंपनी है एलॉन मस्क की, और क्वेश्चन बन भी चुका है इसके ऊपर, ठीक है। इसकी खासियत क्या है इस कंपनी की? ये तो प्राइवेट है, लेकिन इसने रीयूजेबल रॉकेट रॉकेट इस्तेमाल मतलब कर, कर दिए हैं। मतलब पहले क्या होता था कि नासा ने एक रॉकेट बनाया, वो सैटेलाइट को लेके चला गया और वहीं पे खत्म हो गया। अब इसे कॉस्टिंग बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, हर बार सैटेलाइट लो, हर बार रॉकेट लेके जाओ। तो इन्होंने क्या किया है कि इन्होंने रीयूजेबल, कि एक रॉकेट गया, अपना काम किया, वापस आएगा, उसको फिर से यूज कर सकते हो, तो कॉस्टिंग जो होती है वो कम हो जाती है इसके अंदर।
और अंतरिक्ष में तो कूड़ा कचरा हो रहा है वो भी।
वो सब तो लेकर आएगा वापस वो, ठीक है। अब आ गया तो पीएसएलवी आ ही गया। In the P S L V C fifty three, यही मैं कहता, ठीक है, कौन सा मिशन है? सी फिफ्टी थ्री वाला मिशन है ये। ISRO launch three satellites of which country? P S L V C fifty three mission में इसरो ने किस देश के तीन उपग्रहों को लॉन्च किया है? Nepal, Singapore, Japan, New Zealand. Singapore के लॉन्च किए हैं, ठीक है। अब ये क्या चीज है, ये समझो इस बात को। देखिए इसरो ने, इसरो की खासियत क्या है? इसरो की खासियत यह है कि सस्ते में ये आपका सैटेलाइट भेज देता है ऊपर। ये है इसरो की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ। और पीएसएलवी उसका सबसे रिलायबल गाड़ी है। पीएसएलवी एक रॉकेट है जो सस्ते में, मतलब अगर नासा मान लो एक लाख रुपए ले रहा है, तो अब अपना जो इसरो है वो दस हजार रुपए में आपको वो भेज देता है। तो लेकिन पीएसएलवी की प्रॉब्लम क्या कि बहुत बड़े बड़े सैटेलाइट नहीं भेज पाता है, छोटा हल्के भेज पाएगा, बहुत दूर नहीं भेज पाएगा। तो जो सैटेलाइट्स आसपास बहुत अर्थ की ऑर्बिट के थोड़ा बहुत आसपास वाले ऑर्बिट वाले होते हैं और हल्के छोटे सैटेलाइट होते हैं, उसके लिए पीएसएलवी बहुत सस्ता पड़ता है, किफायती पड़ता है। तो दूसरी कंट्रीज भी क्या करती हैं, सिंगापुर हो गई, ब्राजील हो गया, अभी पढ़ोगे एक डेढ़ साल के अंदर आप देखोगे यहां तक कि अमेरिका भी अपने छोटे सैटेलाइट्स को इंडिया के माध्यम से भेज देता है कि उसको महंगा पड़ता है अपने नासा का इस्तेमाल करना, तो इंडिया में भेज देता है कि भाई इंडिया वाले जो हैं सस्ते में भेज देंगे।
जो बड़े होते हैं, बड़े बड़े सैटेलाइट हैं, या मैन मिशन, मैन मिशन का मतलब क्या होता है कि इंसान को बिठाकर अंतरिक्ष भेजना, इसके लिए चाहिए होता है बड़े रॉकेट चाहिए होते हैं। तो वो वो बड़े रॉकेट पी एस एल वी से नहीं जा पाएगा, वो जी एस एल वी के भी बड़े रूप जो होंगे या बड़े वाले रॉकेट होंगे उसके माध्यम से ही इंसान जा पाएगा, ठीक है। तो हल्के काम में तो हमने एक्सपर्टीज कर ली है, इसरो ने ये पिछले बीस पच्चीस तीस साल के अंदर छोटे सैटेलाइट्स में तो एक्सपर्टीज कर ली है, लेकिन अब समय आ गया कि हम और बड़ा काम करें, हम इंसानों को अंतरिक्ष में भेज सकें, या अमेरिका ऐसा काम कर रहा है, या चाइना ने अभी जैसे अपने लोगों को भेजा, या अगर हम चाहते हैं कि इंसानों को चांद पे भेज पाएं तो उसके लिए बड़े रॉकेट चाहिए होंगे, ऐसे रॉकेट जो इंसानों को वो चांद तक ले जाए और फिर वापस भी लेकर आ जाए, जैसे अमेरिका ने किया, ठीक है। तो पी एस एल वी समझ में आ गया आपको ये? तो, तो कभी कभी ऐसा आएगा ना, कुछ क्वेश्चंस आपके बनेंगे, अगर जी के देखेंगे तो एस एल वी या पहला सैटेलाइट कौन सा था, आर्यभट्ट वगैरह थे, ठीक है। और इनकी हिस्ट्री होती है इसरो वाले की, अपने सैटेलाइट मिशन की, ये थोड़ा सा पढ़ लेना कि अलग अलग टाइम पे कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट काम हुए हैं, ठीक है। कि एक जमाने में थुम्बा में शुरू हुआ था, केरल में थुम्बा एक इलाका है, वहां से रॉकेट पहला किया था और उसके बाद आज यहां तक पहुंचे हैं हम लोग, ठीक है। कौन सी एजेंसी से करती हैं, विक्रम साराभाई स्पेस एजेंसी हो गया, ये सब, तो ये इनके बारे में पढ़िएगा आप, थोड़ा सा आपको अलग से पढ़ना पड़ेगा, हो सके तो विकीपीडिया से पढ़ लेना, लेकिन एक क्योंकि क्वेश्चंस जी के के क्वेश्चन बन जाते हैं, current affairs के तो बनेंगे बनेंगे, जी के बन जाएंगे। कभी ऐसे ही रैंडमली क्वेश्चन आ जाएगा, पहला कौन सा सैटेलाइट था, या विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहां पर है, अब विक्रम साराभाई कौन है या उनका कंट्रीब्यूशन क्या है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट सैटेलाइट वो बंदे हैं विक्रम साराभाई। अभी रॉकेट बॉयज नाम की पिक्चर आई, वेब सीरीज आई है, तो विक्रम साराभाई ने वो पहला इंसान है जिसने इंडिया की स्पेस एजेंसीज मतलब इसको स्टार्ट किया कि भारत में काम शुरू हो सके, डिपार्टमेंट शुरू हो सके, तो बहुत इंपॉर्टेंट, तो उन्हीं के नाम पे विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर है ये, ठीक है। जैसे सतीश धवन स्पेस सेंटर श्री हरिकोटा ये है, ये कहां पर है, ठीक है ना, ठीक है, ये आपको याद रखना है चीजों को लेकर। Which is the venue of the eleventh World Urban Forum held in दो हज़ार बाईस? दो हज़ार बाईस में आयोजित ग्यारहवें विश्व शहरी मंच का आयोजन स्थल कहां पर है? Spain, France, Australia, Poland. Eleventh World Urban Forum, ये अलग अलग फोरम का मतलब है मीटिंग, एक कॉन्फ्रेंस होना, फोरम का मतलब कॉन्फ्रेंस होता है, ठीक है। तो ग्यारहवीं वर्ल्ड अर्बन फोरम, अब देखो कि शहर, शहरी वाला, शहर में क्या दिक्कतें हैं, शहर की क्या प्रॉब्लम्स क्या हो सकती हैं, तो इसके बारे में डिस्कशन जो हुआ है वो पोलैंड में हुआ है, ठीक है। World urban forum eleventh session जो है वो पोलैंड में हुआ था, छब्बीस से तीस जून दो हज़ार बाईस के बीच में हुआ था, ठीक है। अच्छा, the eleventh World Urban Forum was held in Poland. The National Institute of Urban Affairs, Climate Centre for Cities, World Resources Institute of India and their partners launched India first national coalition platform for urban nature based solution. चलिए इसके बारे में थोड़ा और पढ़ेंगे, बाद में पढ़ेंगे, इसको मेंस में पढ़ लेंगे इसमें।
दो हज़ार बाईस रिसाइलेंट डेमोक्रेसी स्टेटमेंट, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। दो हज़ार बाईस resilient democracy statement is associated with which global association? दो हज़ार बाईस में रिजिलियंट डेमोक्रेसी स्टेटमेंट किस वैश्विक संघ से जुड़ा है? G seven, BRICS, G twenty, ASEAN, किससे जुड़ा?
जी सेवन हाल ही में हुआ है, जी सेवन जल्दी में ही हुआ है, लेकिन
जल्दी में हुआ है तो आप बता देंगे, लेकिन इसको याद भी रखना है कि जी सेवन में ही हुआ है। और जी सेवन कॉन्फ्रेंस जो हुई थी जर्मनी यानी म्यूनिख में हुई थी।
जर्मनी
कहां पे हुई थी? म्यूनिख, उनकी जगह का नाम है म्यूनिख, वहां पे हुई थी। याद रखना है जर्मनी म्यूनिख में हुई थी। वहां जी सेवन, जी सेवन क्या चीज है पहले ये बताइए।
डेवलप्ड कंट्रीज होती है, इंडिया इसका पार्ट नहीं है, लेकिन Groups.
जी का मतलब क्या होता है? Group, group of seven, सात लोगों का ग्रुप, सात सबसे जो रईस कंट्रीज है उनका ग्रुप है, ठीक है।
हाँ, ग्रुप ऑफ सेवन।
अमेरिका हो गया इसके अंदर, ब्रिटेन, फ्रांस हो गया, ठीक है, इस तरह के कंट्री। तो इनके जापान हो गया, तो इनके सात लोग, सात बड़ी इकोनॉमीज हैं, उनका एक ग्रुप है, ठीक है। और इस बार उन्होंने पांच बाकी दूसरे देशों को भी इन्वाइट किया, इसमें इंडिया भी था, इंडिया, अर्जेंटीना, इधर से इंडोनेशिया, इटली, ये लोग गए थे।
ऑस्ट्रेलिया।
तो इन लोगों ने वहां पर ग्रुप सेवन की तो मीटिंग हो ही रही थी, लेकिन बाकी कंट्रीज जो आए थे, जो कि देखने आते हैं, ऑब्जर्वर जिसे कहते हैं हम लोग, ऑब्जर्व करने के यहाँ पे क्या हो रहा है, क्योंकि बहुत बड़ी बात है ना, ग्रुप ऑफ सेवन मतलब सात बड़ी इकोनॉमी जो है वो आपस में डिस्कस कर रही है, कुछ भी फैसला करते हैं, कुछ भी फैसला करते हैं तो उसका प्रभाव बहुत बड़े स्तर पर पड़ेगा। और ये आपको देखिए इस तरह के सवाल बनेंगे, जी सेवन क्या है आपका, जी ट्वेंटी क्या है। अब जी ट्वेंटी आजकल खबरों में है कि इंडिया जो है वो जी ट्वेंटी की जो है मीटिंग कराएगा कश्मीर में और लद्दाख में आने के मूड में। ये बहुत बहुत बड़ी खबर है, ये हर तरह से इंपॉर्टेंट खबर है। ये तो जी ट्वेंटी मतलब ग्रुप ऑफ ट्वेंटीज, हाँ ठीक है।
कश्मीर ऊपर से जम्मू कश्मीर का हो गया।
तो उसके कई मायने, तो उसको हम कई रूप में पढ़ समझने की कोशिश करेंगे कि ये क्या है, क्योंकि जी ट्वेंटी का मतलब है कि दुनिया के बड़ी बीस बड़े इंपॉर्टेंट देश जो हैं वो आएंगे, ठीक है। और कराया भी कहाँ है? कश्मीर में और लद्दाख में, इंडिया के दो सबसे डिस्प्यूटेड इलाके, मतलब लद्दाख जो है कुछ चाइना, इधर पाकिस्तान। तो अगर वहां पर दुनिया के लोग आएंगे तो चाइना पर प्रेशर बनाने की कोशिश की जा रही है, जैसे पाकिस्तान में प्रेशर बनाने की कोशिश की जा रही है। तो ये हो सकता है कि मोदी जी का बहुत मास्टर स्ट्रोक हो जाए, लेकिन अगर मान लीजिए खुदा ना खास्ता अगर कुछ ऊंच नीच हो गई तो फिर ये बूमरैंग की तरह घूमते हुए भी लग सकती, चोट लग सकती है, मतलब रिस्क है, क्योंकि एक बहुत डिस्प्यूटेड इलाका है, डिस्प्यूटेड इलाका तो नहीं कहूंगा, एक डिस्टर्ब इलाका है, डिस्टर्ब इलाका है, ठीक है। तो वो समय बताएगा, आ, सब कुछ सही है। लेकिन अब जी सेवन हो गया, जी ट्वेंटी हो गया, ब्रिक्स हो गया, आसियान हो गया, इनकी मीटिंग्स लगातार समय समय पर होती रहती हैं, ठीक है। तो सिविल सर्विसेज में अच्छा खासा समय आपको इन मीटिंग्स पे ध्यान देना पड़ेगा। आपको ध्यान दीजिएगा कि अगले एक साल के अंदर ये मीटिंग्स कहां कहां ऑर्गेनाइज हो रही हैं, इंडिया ने खासकर कहां का पार्टिसिपेट किया है, और इनमें से कुछ कुछ खास जगह पर कुछ खास काम होगा, जो बड़ा काम होगा तो वो मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से आएगा, खासकर एनवायरनमेंट के ऊपर हो गया, ठीक है, या कुछ मान लीजिए फूड फूड सब्सिडी के ऊपर आ जाता है कभी कभी इस तरह का, या ट्रेड के ऊपर कुछ बात हो जाती है, तो हमें उन चीजों पर नजर रखनी है। तो कुछ चीजें हमें प्री के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी और कुछ चीजें हमारे मेंस के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। अभी ये सबने पढ़ लिया कि जो, जो ये मीटिंग हो रही है, ये दो हज़ार बाईस साइलेंट डेमोक्रेसी स्टेटमेंट, ये जी सेवन मीटिंग में इसका हुआ है, ठीक है। चलिए, अच्छा, इसमें चाइना को नहीं बुलाया गया, पता है, अब इंटरेस्टिंग, इस जी सेवन मीटिंग में चाइना को नहीं बुलाया गया, इंडिया को इन्वाइट किया गया। और कहीं ना कहीं अब मैं आपको एक जियो पॉलिटिकल का एक आपको दे रहा हूं कि किस तरह से चीजें होती हैं। क्योंकि अमेरिका के संबंध भी चाइना से खराब हो रहे हैं, तो अमेरिका और उसके जितने ये बाकी पांच छह ये दोस्त हैं, ये चाहते हैं कि इंडिया को चाइना के अगेंस्ट खड़ा किया जाए। तो अब इंडिया को साथ में बुलाया गया कि इंडिया तुम आओ, कि तुम मतलब ज्यादा इन्वॉल्व करने की कोशिश की जा रही है, ज्यादा जो भी इन्वेस्टमेंट होगा या जो भी जिस तरह से पार्टनरशिप डेवलप हो सकती है फ्यूचर के अंदर, वो देखने वाली बात होगी। चलिए, where is Stockholm plus fifty being held, important है ये। स्टॉकहोम प्लस फिफ्टी कहां आयोजित किया गया है? South Africa, Canada, Italy, Sweden. South Stockholm Sweden में है, ठीक है, ठीक है,
तो वहीं पे है, कहीं ऑर्गेनाइज भी वहीं की।
हाँ, स्टॉकहोम स्वीडन। अब पहले समझिए कि ये क्या है ये, ठीक है। स्टॉकहोम प्लस फिफ्टी जो कॉन्फ्रेंस है, ये एक नाइनटीन सेवेंटी टू में स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस हुई थी पर्यावरण को बचाने के लिए, एनवायरनमेंट, ये आप लोग लगातार एनवायरनमेंट में पढ़ते रहते हो, ठीक है। तो ये नाइनटीन सेवेंटी टू के पचास साल पूरे हो जाने पर, उस इस कॉन्फ्रेंस के पचास साल पूरे हो जाने पर ये स्टॉकहोम प्लस फिफ्टी कॉन्फ्रेंस आयोजित की जा रही है कि भैया दुनिया में क्या क्या दिक्कतें हैं, किस तरह से pollution, climate change, pollution, waste management, loss of nature, biodiversity, इन सब मुद्दों पे हम लोग जो बहुत ज्यादा कुछ कर नहीं पाए हैं। सेवेंटी टू से बात चल रही है, कॉन्फ्रेंसेज हो रही हैं, बट हमने कुछ बहुत अचीव किया नहीं है अभी तक हम लोगों ने, मतलब अभी तक हम इस प्रॉब्लम से बाहर निकल नहीं पाए हैं। अगर pcs प्री की बात करें तो आपके लगातार क्वेश्चंस आपको एनवायरनमेंट के आते हैं, चाहे स्टॉकहोम की बात हो, चाहे रियो की बात हो, रियो कॉन्फ्रेंस है, जोहान्सबर्ग कॉन्फ्रेंस है, फिर कुछ प्रोटोकॉल्स भी आपके हैं, कुछ कन्वेंशंस भी आपके हैं, ऐसे मिला के आठ दस हो जाते हैं जो लगातार एग्जाम्स में आते हैं कि किस कन्वेंशन से क्या बात हुई, ठीक है। जैसे कि मिनी मेटा प्रोटोकॉल क्या है, वो मरकरी को बैन कर दिया था, ठीक है। तो ऐसे आपके बहुत सारे आठ दस रहेंगे, इनको नजर रखनी है क्या हुआ है, ठीक है। अब ये जो ये प्री का सवाल है, लेकिन अगर यही मेंस में आ जाए कि भाई स्टॉकहोम प्लस फिफ्टी में क्या बात किया गया, कि भाई एनवायरमेंट का सवाल है ना ये तो आपका जीएस थ्री का सवाल है, तो इसका ही हम मेंस में पढ़ेंगे अभी। जब मेंस कि स्टॉकहोम फिफ्टी में क्या क्या बातें की गई हैं, क्या एक आ, क्या करने के लिए एक पाइपलाइन तैयार किया कोशिश की जा रही है कि हम किधर लेके जाएंगे, दुनिया को लेके जाएंगे। तो ये क्योंकि सवाल पूछ लेगा आपसे मेंस में कि सेलिएंट फीचर्स बताइए या स्टॉकहोम प्लस फिफ्टी में क्या बातें हुई, मेन मेन बातें बता दीजिए आप, तो पांच दस बातें जो मेन मेन होंगी वो बता बतानी चाहिए आपको, ठीक है। ये प्री, इसलिए मैं कह रहा हूं प्री के क्वेश्चंस आपके अलग बनेंगे, मेंस अलग बनेगा आपका। और इसकी थीम देखिए क्या है, the theme of the meeting is a healthy planet for the prosperity of all, our responsibility our opportunity. अब थीम बहुत पूछते हैं आप लोगों से, ठीक है, तो ये आप थीम याद रख लीजिएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट ये है स्टॉकहोम फिफ्टी, ठीक है। Who is the twentieth chief minister of Maharashtra?
Eknath Shinde.
Eknath Shinde, ठीक है, अभी घटना घटी है ये, ठीक है, एकनाथ शिंदे जी हैं, ये बन गए हैं, ये किस पार्टी के हैं ये?
B J P.
BJP BJP के नहीं है, शिवसेना के हैं ये, शिवसेना के। आप लिख हाँ, तो आपसे सवाल ये नहीं पूछेगा कि कि ये एकनाथ शिंदे बने हैं कि नहीं बने हैं, सवाल ये है ही नहीं। सवाल अब आ रहा है कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। शिवसेना पार्टी जो है वो सरकार उद्धव ठाकरे के लीडरशिप में महाराष्ट्र में थी, ठीक है। अचानक से उनके आधे से ज्यादा, दो तिहाई से ज्यादा जो उनके एमएलएज हैं उन्होंने बगावत कर दी और बोला कि हम, वो बैठ गए गुवाहाटी में जाके बैठ गए और बोला कि भैया नाना हम तो जो है हम इस गुट से अलग हो रहे हैं, अपना हम नहीं सपोर्ट, हम नहीं मानते ये हमारा नेता है ये। और इसी उठा क्रम में उद्धव ठाकरे ने फिर रिजाइन कर दिया और एकनाथ शिंदे बीजेपी के सपोर्ट से सीएम बन गए। जो क्वेश्चन यहां पर हम, हम लोग डिस्कस करेंगे वो है पॉलिटिकल सवाल है कि अगर ऐसा होता है कि आप किसी पार्टी से टिकट लिया आपने, मान लो आपने कांग्रेस की पार्टी का टिकट लिया और जाकर जैसे आप पार्लियामेंट में बैठ बैठे एमएलए बने या एमपी बने और आपने वहां पार्टी चेंज कर ली, आप टिकट आ रहे हो कांग्रेस से जीतकर और वहां जाके बीजेपी की तरफ चले गए, ऐसी स्थिति में क्या हो सकता है?
सदस्यता खत्म हो जाएगा।
हां, ये सब नाइंटीज़ में बहुत होता, एटीज़ नाइंटीज़ में बहुत होता कि आदमी जीत कर आ रहा है, उसके बाद जीत के आने के बाद फिर मनी पावर और मसल पावर से उन एमपीज को ही चेंज कर दिया आपने, तो डेमोक्रेसी का मतलब क्या रह गया भाई? लोगों ने तो उसकी पार्टी को वोट दिया था ना, कांग्रेस को या बीजेपी को दिया था, और जब पार्लियामेंट में पहुंच रहे हैं तो ये लोग अपनी दूसरी तरफ आ जा रहे हैं। तो इस चीज को रोकने के लिए कि ऐसे खरीद फरोख्त ना हो पाए, तो इसके लिए कुछ रास्ते निकाले गए, कुछ तरीके निकाले गए। और आपके शेड्यूल के अंदर यानी अनुसूची में दसवीं अनुसूची में एक एंटी डिफेक्शन लॉ को जोड़ा गया, एंटी दल बदल कानून को जोड़ा गया, एंटी डिफेक्शन लॉ, ठीक है। और यह है anti defection act fifty two amendment act nineteen eighty five में हुआ, जो कि tenth schedule nineteen eighty five में जोड़ा गया। अब ये तीन, ये इंपॉर्टेंट है इस चीज को, एंटी डिफेक्शन एक्ट आपसे पूछेगा कि कौन से अमेंडमेंट हुआ था? बावन वाला हुआ था, ठीक है। और क्या हुआ? टेंथ शेड्यूल हो गया, तो शेड्यूल के सवाल पूछते हैं आपसे। तो ये ये तो पहली बात तो यही लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। अरे यार ठीक है, समझ आ रहा है। लेकिन फिर अगर ये लॉ बना है दर दर, तो एकनाथ शिंदे कैसे सी एम बन गए? पॉइंट ये है, जब दल बदल कानून बना हुआ है तो तो कैसे बन गए?
तो ये शिवसेना की पार्टी से बने हुए, पार्टी नहीं बदली हो
वोटिंग।
देखिए दो चीज होती हैं, अगर कोई इक्का दुक्का व्यक्ति अगर इस तरह हरकतें करता है तब तो चलो वो मान लेते हैं कि ये गलत बंदे ने किया, इसको एंटी डिफेक्शन कर देते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए दो तिहाई से ज्यादा सदस्य जाकर दूसरी पार्टी में जुड़ जाते हैं तो इसको दल बदल नहीं बोलेंगे, इसे मर्जर कहा जाएगा कि मर्ज हो गए जाके वो लोग, ठीक है। तो यहां पर जो आया था वो दल बदल ना करके मर्जिंग वाला कर दिया, लेकिन पार्टी चेंज नहीं की है उन्होंने, अभी निकाला नहीं गया। लेकिन ये चीज आपको याद रखनी है कि क्या होती है, ठीक है ना। हम्म President Ramnath Kovind has extended the term of which Attorney General of India for another three months? राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भारत किस अटॉर्नी जनरल का कार्यकाल अगले तीन महीने के लिए बढ़ा दिया गया है? के के वेणुगोपाल। लेकिन हमें ये तो जानना ही नहीं है, क्योंकि हमारे लिए एक साल जब हो जाएगा तो ये current affairs इंपॉर्टेंट नहीं होगा। इंपॉर्टेंट ये होगा कि अटॉर्नी जनरल होता क्या है, क्या होता है अटॉर्नी जनरल, ये पॉलिटी का सवाल है। अटॉर्नी जनरल होता क्या है?
हाँ, न्यायवादी जो कि भारत सरकार
महान्यायवादी।
ये उसमें मतलब पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन
अब स्टेट
अटॉर्नी जनरल होता है वो chief legal officer of C M, मतलब सॉरी पी एम, पी एम का लीगल एडवाइजर क्या लीजिए, मेन लीगल एडवाइजर होता है, जो सरकार का सरकार का लीगल एडवाइजर होता है। सरकार को अगर कुछ केसेस आ रहे हैं तो सरकार की तरफ से केस लड़ता है, ठीक है। और ये, ये, ये कौन लोग बन सकते हैं इसके अंदर? इसमें या तो पांच साल हाई कोर्ट के सुप्रीम जज रहे हो या दस साल की प्रैक्टिस रही हो हाई कोर्ट के अंदर, और राष्ट्रपति जो होता है वो उसको अपॉइंट करता है इसका, ठीक है। आर्टिकल छिहत्तर में इनका मेंशन है इसमें, ठीक है, पढ़ना इंपॉर्टेंट। और चीफ लीगल एडवाइजर है ये। सवाल पूछा गया है कि क्या ये लोग प्राइवेट प्रैक्टिस कर सकते हैं?
नहीं।
हाँ, ये लोग प्राइवेट प्रैक्टिस कर सकते हैं, बस अपने सरकार के खिलाफ केस नहीं लड़ेंगे ये लोग। ये सवाल आया हुआ था, मतलब के के वेणुगोपाल अगर कोई और केस आता है तो उसे जाके डील कर सकते हैं, लेकिन ये नहीं कि सरकार के खिलाफ वो चल रहा हो, किसी दो प्राइवेट पार्टी से भी चल रहा हो उसको, ठीक है।
कोई केस।
तो ये चीज है।
और इतना ऐसा होना चाहिए कि मतलब ऐसा जज बनने की, सुप्रीम कोर्ट के जज बनने की इनकी मतलब हैसियत होनी चाहिए, महान्यायवादी हैं ये, ठीक है। चलिए, तो वही कह रहा कि current affairs, current affairs में कौन सा करंट पढ़ना है और किस कौन सा जीएस के साथ जोड़ के पढ़ना, कौन सा जीके के साथ पढ़ना है, ये जरूरी है। करंट का मतलब ये नहीं कि आप कुछ भी अनाप शनाप करंट पढ़ लो कर लो, ये नहीं। ये मेन है कि अब जैसे के के गोपाल, वेणुगोपाल कभी नहीं पूछेगा आपसे वो कि तीन महीने के लिए किस किसको एक्सटेंड कर दिया। यूपीएससी में ही तो होता है, घटना कुछ होती है उसके अलग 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 पॉइंट में जाकर, लेयर में जाकर बात करते हैं, होता घटना वही है, ठीक है। Which state government has signed a M O U with Adani Green Energy Group Limited A G E L to generate ग्यारह हजार मेगावाट ऑफ ग्रीन पावर? किस राज्य सरकार ने ग्यारह हजार मेगावाट हरित ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए Adani Green Energy Group Limited के साथ एक समझौता ज्ञापन किया है? महाराष्ट्र, दिल्ली, कर्नाटक या उत्तर प्रदेश? कर्नाटक, सॉरी ये क्या है, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र ने किया है। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने जो है वो जो अडानी ग्रुप से ग्यारह हजार ग्रीन पावर जो है वो अगले पांच साल में वो लेगी, जिसमें लगभग साठ हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट है और तीस हजार लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। सवाल ये नहीं है, सवाल ये है ही नहीं, हो, आपके लिए नहीं हो पाएगा। छोटा एग्जाम होता तो मैं फिर भी मान लेता, या यूपी से होता तो मान लेता। सवाल यहां पर यह आ रहा है कि कन्वेंशनल और non conventional source of energy कौन सी होती हैं, पहली चीज तो यही है, इसी बहुत जुड़ जाएगा, ठीक है। अब जैसे कि मान लीजिए कि वो एनर्जियां जो कि फॉसिल फ्यूल से बनते हैं, फॉसिल फ्यूल का मतलब हिंदी में क्या बोलते हैं, जीवाश्म से बनते हैं, जैसे कि पेट्रोलियम, गैस जो खत्म हो सकता है, कोयला जो खत्म हो सकता है, वो कन्वेंशनल टाइप हो गया आपका, ठीक है।
जीवाश्म
और non conventional solar energy, wind energy, tidal energy, geothermal energy, biomass energy, ये सब एनर्जी हो गई, ठीक है। सवाल ये भी नहीं बनेगा pcs में। सवाल क्या बनेगा? सवाल बनेगा कि हिंदुस्तान में नॉन कन्वेंशनल एनर्जी में रैंक करके बता दो कि किस नॉन कन्वेंशनल एनर्जी में क्या ज्यादा हो रहा है, सोलर एनर्जी। और आप पूछा भी गया है सवाल ये pcs में भी आ चुका है, वो रैंक बताना है आपको।
में आया था जियो था।
और ये आपको अभी मैं आपको बता रहा हूं, लेकिन आपको अगले साल तक याद रखना है इस चीज को। जब आप एग्जाम देने जाओ तो एक साल में बहुत कुछ घटना घट जाती है। सरकार हो सकता है सरकार ने सोलर एनर्जी में इन्वेस्टमेंट कर दिया, या सरकार ने विंड एनर्जी में इन्वेस्टमेंट कर दिया हो, या किस में इन्वेस्टमेंट कर दिया हो। तो याद रखना अगले साल में कि इस तरह का सवाल बनते हैं, ठीक है। आजकल सरकार सोलर एनर्जी पे ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर रही है। सरकार ने कुछ अपने टारगेट भी रखे हैं कि कितना गीगावाट एनर्जी वो प्रोड्यूस करेगी, और सोलर का जो टारगेट है वो पहले अचीव करने कर लिया, मतलब जल्दी अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं, और सौ गीगावाट तक का उन्होंने अपनी एनर्जी को करने की कोशिश कर रहा है। तो इस तरह की चीजें आप नजर रखोगे। विंड एनर्जी सवाल पूछा जाएगा कि, बल्कि पूछा गया है कि सोलर एनर्जी का सबसे बड़ा प्लांट कहां पर है, विंड एनर्जी का सबसे बड़ा प्लांट कहां पर लगा है, किस है ना, किस स्टेट में लगा है, ठीक है। टाइडल एनर्जी का कहां पर सबसे बड़ा है, ये ये सब ये सब आपको याद रखना है, ठीक है। जियोथर्मल एनर्जी कौन सी होती है?
जो गर्म भूतापी, जो गर्म पानी निकल आता है, आपने मणिकरण का नाम सुना होगा, हिमाचल प्रदेश में है, मैं गया हूं वहां पे। तो गर्म पानी का स्रोत है, पानी निकल के आ रहा है, वहां खाना पक जाता है गर्म पानी के अंदर, ठीक है। अब वो धार्मिक, हाँ, ज्वार ज्वार से होता है इसमें, ठीक है।
ज्वारी ज्वारी
तो ये आपको ज्योग्राफी में पढ़ते हुए ढंग से इसको जोड़ के, तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना, बस इस बात का रखिएगा। Which state government has rolled out the Medisep scheme for the state government employees, pensioners and their eligible family members? किस राज्य सरकार ने राज्य सरकार के कर्मचारियों, पेंशन भोगियों और उसके पात्र परिवार के सदस्यों के लिए मेडिसेप योजना शुरू की है? झारखंड, मिजोरम, तमिलनाडु, केरल। तो इसका आंसर है केरल, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन क्यों दिया मैंने ये, जरूरी नहीं यूपी pcs के अंदर आपको सिर्फ यूपी की ही योजनाओं के बारे में पूछा जाए आपसे, तो ऑल ओवर इंडिया की जो मुख्य मुख्य योजना होंगी, ठीक है, वो आपको पढ़नी है।
ऑल इंडिया
एक आधा जो मेन बेटियों के ऊपर हो गया, ये इस तरह की योजना हो गई, जो खास योजना होगी तो वो आपको याद रखनी है। सिर्फ यूपी, ये मत समझना कि योगी जी ही करेंगे तो पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है, ठीक है। जैसे मेडिसेप जो है वो आपकी केरल की योजना है ये। Who has become the first player in history to win अस्सी matches in all four Grand Slam? सभी चार ग्रैंड स्लैम में अस्सी मैच जीतने वाले इतिहास के पहले खिलाड़ी कौन है? Leander Paes, Novak जोकोविच, Serena Williams, Roger Federer. अब ये क्या है चीज है, ये पहले कौन सा स्पोर्ट्स की बात कर रहे हैं, ये कौन सा स्पोर्ट्स है? लॉन टेनिस, ठीक है। अच्छा, pcs में मैंने पिछले सात आठ साल के अंदर देखा है कि कभी कभी मतलब कुछ स्पोर्ट्स से बड़ा मोहब्बत होती है, एक सीजन आता है, जैसे कि कुछ टाइम पर उनको आईपीएल से बड़ी मोहब्बत थी, तो आईपीएल से जुड़े सवाल बहुत आते थे, आईपीएल में फाइनल में कौन जीता, आईपीएल में सीरीज किसको मिला, ये सब है। फिर इनका मोहब्बत हुई इनको टेनिस से, तो टेनिस से सवाल पूछने लगे। फिर इनको मोहब्बत हुई बैडमिंटन से, फिर इनको मोहब्बत हुई फॉर्मूला वन कार से, ठीक है,
Lewis Hamilton.
ठीक है, वो पूछे गई पूछे गई हैमिल्टन वगैरह से पूछ पूछा गया, ठीक है। तो समय समय पर किससे इनका मन आ जाए इसके ऊपर तो आ जाए। तो पहले तो समझो लॉन टेनिस की बात हो रही है, और ग्रैंड स्लैम क्या है कि मुख्यतः लॉन टेनिस में चार सबसे बड़े इवेंट्स होते हैं जो जिसको ग्रैंड स्लैम कहते हैं, टूर्नामेंट के लिए। एक है ऑस्ट्रेलियन ओपन, एक है विंबलडन जो आजकल चल रहा है, एक है फ्रेंच ओपन और एक है आपका यूएस ओपन, ठीक है। तो ये ग्रैंड स्लैम्स होते हैं। तो उसमें एक वर्ल्ड का नंबर वन खिलाड़ी नोवाक जोकोविच है, इसने सभी इसमें करके अस्सी मैचेस जीत लिए हैं, रिकॉर्ड बना दिया है, ठीक है। तो आप यूपी pcs को पीछे मत समझिएगा, बड़े कभी कभी ऐसे स्पोर्ट्स में भी सवाल पूछ लेता है वो जो आपको अरे बाप रे ये सवाल पूछ लिया उन्होंने, ठीक है। आपको लगता है अरे pcs वाले ये क्या क्या सवाल पूछेंगे, यूपी वाले क्या पूछेंगे, लेकिन ना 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 पूछ लेंगे, पूछ लेते हैं। ias वाले भाई ना पूछे, pcs वाले पूछ लेंगे।
Last year बताया
बैडमिंटन पूछ लिया उन्होंने, लॉन टेनिस, फॉर्मूला वन पूछ लिया, पीएसएलवी आगे देखो, P S L V orbital experiment module POEM
ISRO
is associated with which organisation? P S L V कक्षीय प्रायोगिक मॉड्यूल किस संगठन संबंधित है? D R D O, ISRO, H A L, B H E L.
ISRO,
ISRO से है, इसरो की ही चीज से ये बना हुआ है। उसका नाम है पूरा P S L V orbital experimental module POEM, ठीक है। Is a platform which is used to perform in orbit experiments using the final stage of ISRO's polar satellite launch vehicle. उसके अंदर पीएसएलवी में यूज हो रहा है और ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। पोएम एक नई टेक्नोलॉजी है, नई चीज है, तो आ जाएगा, ठीक है। दिक्कत कुछ हो रही है? कोई दिक्कत आ रहा ना? The union cabinet approved the categorization of which of the uh, which institution as the international organization in July दो हज़ार बाईस। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जुलाई दो हज़ार बाईस में किस संस्थान को अंतरराष्ट्रीय संगठन के रूप में वर्गीकृत करने की मंजूरी दी है? International solar alliance, BIMSTEC, coalition of for disaster resilient infrastructure या one sun one world one grid योजना। यूनियन कैबिनेट, पहले तो समझो यूनियन कैबिनेट क्या होता है?
ये केंद्रीय मंत्रिमंडल।
सेंट्रल गवर्नमेंट का कैबिनेट, और इसका बड़ा भाई क्या होता है? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, ठीक है, ये बताना काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स और कैबिनेट मिनिस्टर का मतलब पता है ना। चलिए, उन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन को, इन चारों में से एक संस्था को इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का दर्जा दे दिया है, और वो है आपकी coalition for disaster resilient infrastructure, ठीक है, C D R I, C D R I, ठीक है, coalition for disaster resilient infrastructure, ठीक है। अच्छा, अब ये डिजास्टर जो है ना शब्द, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, जीएस थ्री में आपके डिजास्टर मैनेजमेंट में आएगा, ठीक है। बहुत कुछ करना पड़ता है और सवाल मेंस में आए भी है। एक तो आपका सेंटर का होता है डिजास्टर मैनेजमेंट, और एक स्टेट के भी होते हैं, जो एक एनडीआरएफ होता है, एसडीआरएफ होता है, ठीक है। तो उन्होंने एक बार पूछा सवाल, मेंस पूछा था, अठारह में पूछा था कि उन्नीस में पूछा था कि एनडीआरएफ किस तरह से काम करता है, तो उसका पूरा एक सिस्टम बताना था कि एनडीआरएफ की जो टीम होती है वो एसडीआरएफ के साथ किस तरह कोलैब करके काम करती है, या किस कौन कौन से पद पे कौन कौन से एक हायरार्की बनी होती है, इस तरह का सवाल आया था, ठीक है। डिजास्टर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एनवायरनमेंट पिछले दस साल से देख रहा हूं मैं सिविल सर्विसेज में बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के रूप में उभर के आया हुआ दस साल से, क्योंकि इस समय पूरी दुनिया में डिजास्टर एनवायरनमेंट की समस्या है, सबसे सबसे बड़ी समस्या एनवायरनमेंट की है, ठीक है। किसी ना किसी रूप में आपको दिख जाएगा, वाटर वेस्ट मैनेजमेंट आ जाएगा, या वो कचरा हो गया, या कुछ भी हो गया, पूछ सकता है आपसे, ठीक है। Which is the only institution in India to issue electoral bond? Bharat में इलेक्ट्रॉल बॉन्ड जारी करने वाला एकमात्र संस्था कौन सी है? आरबीआई, सीबीडीटी, नीति आयोग या एसबीआई?
ए और सी में
छोड़ो, इलेक्ट्रॉल बॉन्ड होता क्या है, इलेक्ट्रॉल बॉन्ड क्या होता है पहले ये बताओ। <laughs> इलेक्ट्रॉल बॉन्ड, इलेक्ट्रॉल बॉन्ड देखिए, अभी तक आप इलेक्शन जो होता था, इलेक्ट्रॉल का मतलब इलेक्शन, बॉन्ड का मतलब मैंने कहा था कि आपसे कि प्रॉमिस करना, जैसे कि आप पैसा लेंगे हम आपको पैसा वापस कर देंगे, तो समझिए कि ऐसा पैसा जो कि इलेक्शन में इस्तेमाल हो रहा है, ये मोटा समझो।
Online
पहले क्या होता था कि लोग अगर किसी अपनी मनपसंद पार्टी को चंदा देना जाएंगे चा, चाहते हैं तो वो चंदा देते थे, ठीक है, कि हम दे देते थे, उसमें कैश में देते थे कि हम भाई आपको दे रहे हैं, चेक में देते थे। तो उसमें क्या होता था कि कभी कभी ट्रांसपेरेंसी नहीं रह पाती थी, नाम छुप जाता था। छोटे मोटे अगर कोई सौ पचास रुपए दे रहा तो उसकी मैं बात नहीं कर रहा, बात हो रही है यहाँ पे बड़े बड़े लोगों की बात हो रही है, क्योंकि बड़े ही लोग जो हैं जो देते चंदा, वही लोग तो फिर फिर अपना फायदा लेने के लिए डालेंगे, पैसे डालेंगे ना।
बाद में राज
आपने सोचा कि मैं दस रुपए डालूं और मोदी जी मेरी सुने, वो तो नहीं सुनेंगे ना आपको, वो तो आप, आप उसके लिए आपको भी दस हजार करोड़ डालने पड़ेंगे। तो इस चीज को ठीक करने के लिए कि जो लोग चंदा दे रहे हैं उनमें ट्रांसपेरेंसी रहे, तो ये इलेक्ट्रॉल बॉन्ड जो है वो लॉन्च किए गए, ठीक है। इसमें क्या होता है कि बीस हजार रुपए से ऊपर का अगर आप चंदा देना चाहते हो तो आपको एक इलेक्ट्रॉल बॉन्ड जारी किया जाता है, जो कि आप किसी पॉलिटिकल पार्टी को ही करते हो। मान लो आपने बीजेपी को आपने कहा कि मैं एक लाख रुपए देना चाहता हूं, तो आप इलेक्ट्रॉल बॉन्ड के माध्यम से ही उसको दोगे और आप साइन करोगे, पेपर होगा, ठीक है। आपने एस, और ये इसका आंसर एस बी आई है, ठीक है। एस बी आई एक मात्र संस्था है जो कि लॉन्च वो आप करती है। तो एस बी आई में जाएंगे, बोलेंगे मुझे इलेक्ट्रॉल बॉन्ड का पर्चा दीजिए, आपने वो वो दे दिया, आपने लिखा टू बीजेपी, ठीक है, ब्रैकेट में मोदी जी लिख दिया, ठीक है, और आपने बीस या एक लाख रुपए का, बीस हजार से ऊपर का होना चाहिए, जाकर आपने पार्टी को दे दिया, पार्टी इस जा, जाकर बैंक में लगाएगी और वहां से कैश करा लेगी, लाइक चेक, और आपका भी एक, एक ट्रांसपेरेंसी रहेगी किसने क्या किया। अब इसमें कैच क्या है? इसमें कैच ये है कि बीस हजार से नीचे वालों के लिए ये नहीं है। तो संभव अगर आप करप्शन रोकने की बात कर रहे हो, ये बात जब आज की पुरानी मतलब पांच सात साल हो गए काफी, जब अन्ना हजारे मूवमेंट था तो उस, उस समय से ही चला आ रही है। तो कह रहे हैं कि भाई अगर आपको करप्शन रोकना है तो आपने बीस हजार से ऊपर वालों को क्यों बोला? आप ये बोलो ना कि, कि कोई भी अगर बंदा किसी भी तरह का अगर पार्टी को देना चाहेगा तो इलेक्ट्रॉल बॉन्ड का इस्तेमाल करो, इससे जानकारी जो जो पैसा दे रहा है उसकी जानकारी आ जाती है। आपने कहा सिर्फ बीस हजार से ऊपर वालों को हम रख देंगे, लेकिन ऐसे भी हो सकता है दस दस हजार रुपए करके वो दे सकता है, तो करप्शन तो रुका नहीं ना इससे, ठीक है। तो ये उन्होंने एक ये लूप होल क्रिएट करके रखा कि पूरा कानून भी वही बना रहे हैं और उन्हीं का है, तो आप समझो, मैं लूप होल बता रहा हूं आपको कि क्या लूप होल। अगर मान लो इलेक्ट्रॉल बॉन्ड पे मेंस में सवाल आ जाए तो पता होना चाहिए क्या चीज होती है, ठीक है।
The central idea behind the electoral bond scheme was to bring about transparency in the electoral funding in India. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये, समझिए इस बात को, क्योंकि फंडिंग जो है ना वही तो मेन है, जो पैसा देगा उसी के तो उसी के उसी के तो काम वही राज करता ही है। तो इसको इसी को ट्रांस इस प्रोसीजर को ट्रांसपेरेंट करने के लिए ही कोशिश की जा रही है, ठीक है। Which Indian organization carried out the maiden flight test of autonomous flying wing technology demonstrator? किस भारतीय संगठन ने autonomous flying wing technology demonstrator का पहला उड़ान परीक्षण किया? D R D O, N S I L, Dhruv space, Pixxel space. किसने किया बताइए? डी आर डी ओ ने किया, ठीक है। डी आर डी ओ ने ये ये अनमैन्ड ड्रोन टाइप का है ये। D R D O D R D O है defence research and development organisation, ठीक है, जो हमारे डिफेंस के जितने भी इक्विपमेंट्स होते हैं बनाता है, ठीक है। Carried out the maiden, maiden मतलब होता है पहला, flight test of autonomous flying wing technology demonstrator in Karnataka, Karnataka में ये हुआ गया, ठीक है। और ये अनमैन्ड है, यानी कि अनमैन्ड मतलब इसमें कोई इंसान नहीं बैठता है, मानव रहित है ये, ठीक है। यहां पर
ऊपर सेकंड लाइन मानो राइट।
हाँ मानव रहित है ये, मानव रहित विमान प्रौद्योगिकी विकसित करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है। अब जैसे अब इनमें क्या, ये अभी फ्यूचर है ये, अब इनको भेज दिया, अब पहली बात तो जान माल जान में खतरा नहीं होगा कोई। अब दूसरे दूसरे देश के उसमें आप करवा रहे हो। अब जैसे कि गलवान घाटी में जब हुआ था तो वहां पर भी बहुत ज्यादा इस ऐसे महसूस किया गया था, तो हमने इजराइल से लिए इस तरह के ड्रोन कि ड्रोन जाएंगे और फिर वो देखते रहें। अगर आदमी को जाता है तो उसमें रिस्क होता है कि भाई ऊपर से वो शूट कर सकता है, तो मानव रहित ये होते हैं तो बहुत तो ऊपर रहते हैं बहुत ज्यादा और आराम से पूरा कवर करते रहते हैं। और अगर पकड़े भी जा रहे हैं, मार गिराए भी जा रहे हैं तो कैजुअलिटी नहीं हो रही है, ठीक है। तो फ्यूचर टेक्नोलॉजी है ये, मतलब एक वक्त ऐसा आएगा कि इंसान खाली कंप्यूटर बैठकर ही लड़ाई लड़ेगा, अब फौजियों को उतरना भी नहीं पड़ेगा। इसीलिए ना आपको यहीं से पॉइंट ले लेता हूं मैं आपको कि अब जो है, अब आर्मी मैन पावर पे मैटर नहीं करती है। अब वो जमाना चला गया कि जैसे मुगल टाइम पे कि जिसकी सेना ज्यादा वो जीत रहा है। अब इसीलिए इसीलिए चाइना ने अपनी आर्मी में कम से कम दो से चार लाख लोगों को कम कर दिया, क्योंकि अब स्मार्ट बंदे चाहिए, मतलब स्मार्ट आर्मी होनी चाहिए। स्मार्ट मतलब इक्विपमेंट्स इक्विपमेंट्स होने चाहिए, क्योंकि अब ऐसा नहीं है कि हमारे पास दस लाख लोग होंगे फौजी तभी जाके हम अटैक करेंगे और जीत पाएंगे। अगर अब मतलब के भी दो लाख हैं और उनको प्रॉपर ट्रेनिंग है, प्रॉपर इक्विपमेंट्स हैं, सब कुछ है, और हमारे पास एयरफोर्स, नेवी और मिसाइल्स इस तरह की चीजें हैं, तो हम दो लाख में बहुत कवर कर ले जाएंगे। यही कारण है कि इंडिया को में जो ये अग्निवीर वाला कॉन्सेप्ट लेकर आ रहे हैं, तो यहाँ क्योंकि यहां पर अब जो सरकार ये पॉइंट बोलती है कि अगर हम पैसा बचा लेंगे, क्योंकि बहुत सारा पैसा जो है सैलरी में जाता है और इस पेंशन में आता है, तो हम इसको स्मार्ट कर पाएंगे, अपनी अपनी अग्निवीर अपनी अपनी आर्मी को स्मार्ट कर पाएंगे। सरकार का सिर्फ यही पॉइंट है कि जो पैसा बचा रहे हैं उससे हम स्मार्ट आर्मी क्रिएट कर पाएंगे। लूप होल्स उसमें हैं, कुछ इसके अंदर प्रॉब्लम्स हैं, वो ठीक है, लेकिन सरकार का ये पॉइंट है बस, ठीक है। तो अब वो जमाना नहीं रह गया कि, कि फाइटर पायलट चाहिए, अब बिना फाइटर पायलट के आपका जहाज उड़ रहा है आपका, ठीक है। Recently which state government has set up a Covid warrior club? Covid warrior club की स्थापना किस राज्य ने की है? तो वो की है वेस्ट बंगाल ने, ठीक है। कोविड वॉरियर क्लब, अब ये सिंपल लाइन पूछ लेगा आपसे वो कि कोविड वॉरियर क्लब जो है वो किसने किया है? वेस्ट बंगाल, ठीक है। इसमें कुछ ज्यादा कुछ नहीं है इसके अंदर। ममता बनर्जी है इनकी ना। Which country has recently applied to become a member of BRICS? हाल में किस देश ने ब्रिक्स का सदस्य बनने का आवेदन किया है? Iraq, Iran, America, England, Ireland. BRICS पता है आपको, ठीक है, मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, जिसके अंदर आपका Brazil, Russia, India, China, South Africa है, ठीक है। इसमें जो है सदस्य बनने के लिए ईरान ने आवेदन किया हुआ है, ठीक है, ईरान ने किया हुआ है और शायद अर्जेंटीना ने भी बोला था, लेकिन अभी ऑफिशियल नहीं हुआ है, लेकिन ईरान ने कर दिया। अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ब्रिक्स को लेकर बहुत क्वेश्चन बन जाते हैं, ब्रिक्स, बिम्स्टेक, सार्क, ठीक है ना, ये सब इंपॉर्टेंट है। मेंस के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो प्री के लिए इंपॉर्टेंट है कि आपको इनकी मीटिंग क्या हो रही है या कुछ घटना हो रहा है, लेकिन जीएस टू में इंपॉर्टेंट है। जैसे एग्जांपल लेते हैं कि बिम्स्टेक, जब से मोदी जी आए, मोदी जी ने कोशिश की है कि सार्क की जो सार्क सम्मेलन है उसको किनारे कर कर बिम्स्टेक को हम बढ़ावा दे दें। अब तो आपको पहले ये बताना चाहिए कि सार्क क्या चीज है, बिम्स्टेक क्या चीज है। भाई सार्क में कौन कौन कंट्रीज हैं और बिम्स्टेक में कौन सी कंट्री है, नाम सुना बिम्स्टेक का, ठीक है। दोनों में कुछ कंट्रीज ओवरलैप करती हैं, जैसे कि श्रीलंका हो गया, बांग्लादेश हो गया, ठीक है, म्यांमार हो गया, ठीक है। पाकिस्तान जो है वो सार्क का सदस्य है लेकिन बिम्स्टेक का नहीं है। अब प्रॉब्लम क्या आती है कि जब से सार्क बना तो इंडिया और पाकिस्तान के संबंधों ने इसको कभी ढंग से पनपने नहीं दिया, सार्क कभी डेवलप नहीं हो पाया, क्योंकि हमेशा से इंडिया पाकिस्तान के बड़े संबंध। तो इंडिया को लगा कि यार ये पाकिस्तान के चक्कर में हमारे जो बाकी कंट्री से जो संबंध है ना वो खराब हो जाएंगे। जब इंडिया ने अपना गगन मंगलयान वगैरह भेजा तो बड़ा वाहवाही हुई, और इंडिया ने, मोदी जी ने कहा था कि हम इंडिया जब इतना अपना सैटेलाइट में इतना अच्छा निकल गया है तो हम जो है अपनी इस टेक्नोलॉजी को अपने बाकी पड़ोसियों के साथ भी शेयर करना चाहेंगे। तो उन्होंने कहा कि हम अगर आप लोग के सैटेलाइट या एक combined SAARC satellite, SAARC satellite मतलब कि इंडिया का नहीं सार्क का, जिससे कि सब मौसम की जानकारी मिल सके सबको। और क्योंकि देखिए इंडिया तरक्की कर गया है, नेपाल नहीं किया। नेपाल के पास सैटेलाइट का उतना अच्छा वो नहीं है, बांग्लादेश के पास नहीं है, या श्रीलंका के पास नहीं है, ठीक है, भूटान के पास नहीं है। तो इंडिया अगर टेक्नोलॉजी में आगे निकल गया है तो इंडिया चाहता है कि इनको भी हम कुछ फायदा दे दें।
नेपाल में ये मीटिंग हो रही थी, इंडिया ने प्रपोजल रखा, सब मान गया, पाकिस्तान नहीं माना, ठीक है। तो जब ऐसा कुछ होता है तो बड़ी प्रॉब्लम होती है, पाकिस्तान हर काम में रोड़े डाल देता है, ठीक है। एक मल्टीनेशनल रोड का एक कॉन्सेप्ट आया था कि भैया वो थाईलैंड वगैरह चलते हुए म्यांमार से होते हुए बांग्लादेश इंडिया से सड़क एक था, तो वहां पर पाकिस्तान ने बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर दी। तब फिर इंडिया ने क्या किया कि सार्क को किनारे किया और बिम्स्टेक को किया। कुछ कंट्रीज तो हैं बिम्स्टेक में, मैंने कहा बांग्लादेश, श्रीलंका, म्यांमार, भूटान, और कुछ एक्स्ट्रा ले लिया, अफगानिस्तान को भी बाद में इन्वॉल्व कर लिया, अलग बात है ये। तो पाकिस्तान को किनारे करने का एक स्ट्रेटजी बनाई है। तो मेंस में आपको समझना पड़ेगा कि क्या क्या कदम उठाए हैं बिम्स्टेक में हाल फिलहाल के अंदर, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशन बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है, प्री में, मेंस में, हर रूप में इंपॉर्टेंट है, इसलिए दिमाग खोल के पढ़ाई करनी है, बंद करके नहीं पढ़नी है। आप वनडे एग्जाम नहीं दे रहे हो, आप वनडे एग्जाम नहीं, आप pcs का current affairs पढ़ रहे हो, इसलिए मैं मेरी कोशिश है कि आपको सभी चीजों से मैं अवगत कराऊं। Which new body has been approved to replace the banks board bureau B B B? एक बैंक बोर्ड ब्यूरो है, इसको रिप्लेस करके एक नया संस्था आ रही है, कौन सी इसके अंदर है? F S I B, F I B, B A B या banks and insurance companies bureau. तो बी बैंक्स बोर्ड ब्यूरो को रिप्लेस कर रही है एफ एस आई बी, ठीक है। फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूट ब्यूरो जो रिप्लेस करेगा बैंक बोर्ड ब्यूरो का, इसका काम क्या है भाई? इसका काम क्या है कि जितने भी आपके पब्लिक सेक्टर बैंक होते हैं, S B I, bank of Baroda, ठीक है, और इंश्योरेंस कंपनी होती है, इनके जितने भी ऑफिसर्स होते हैं, चीफ होते हैं, हेड, उनको अपॉइंट करना। भाई उनके अपॉइंटमेंट तो उसको बोर्ड बैठता ना, ऐसा तो वो तो कोई टेस्ट देते नहीं होंगे, एंट्रेंस टेस्ट दे रहे हैं, मेंस निकाल रहे, प्री निकाल रहे, इंटरव्यू निकाल रहे, वो नहीं होगा, बोर्ड होता है, ठीक है। तो ये बोर्ड जो है इसका काम है, ये इंपॉर्टेंट सवाल है आपके लिए।
यूपीएससी में आया था, यूपीएससी में आया है।
हाँ आया था, क्या बात है, ठीक है। Who is the new president of Financial Action Task Force F A T F? Financial Action Task Force F A T F के नए अध्यक्ष कौन है? विरल आचार्य, उर्जित पटेल, टी राजा कुमार, सुभाष चंद्र गर्ग। पहले तो मुझे ये बताओ कि किसने सुना नाम एफ ए टी एफ का नाम सुना है? अगर आप पाकिस्तानी होते तो आपकी जबान में होता है एफ ए टी एफ क्या चीज होते हैं।
हाँ, वो
फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ये वो संस्था है जो ये सुनिश्चित करती है कि कोई कंट्री मनी लॉन्ड्रिंग में तो नहीं है या टेरर फंडिंग में तो नहीं है। इंपॉर्टेंट सुनो दो, मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फंडिंग। और अगर कोई कंट्री मनी लॉन्ड्रिंग या टेरर फंडिंग में पकड़ी जाती है तो ब्लैक लिस्ट कर दी जाती है। और ब्लैक लिस्ट कर देने से क्या होता है? ब्लैक लिस्ट कर देने से जो उसको लोन मिलता है वर्ल्ड बैंक से या बाकी कंट्री से, वो नहीं मिल पाता। यानी कि हमारा सिबिल खराब हो जाएगा तो हमें लोन नहीं मिलेगा। उसी तरह से ये एफ ए टी एफ अगर ब्लैक लिस्ट कर देगी तो लोन नहीं मिल पाता है या बहुत ही ऊंचे दर पर लोन मिलता है।
पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में कर रखा है और पाकिस्तान चाहता है किसी तरह से वो ग्रे लिस्ट से निकल कर वो व्हाइट लिस्ट में आ जाए, नॉर्मल आ जाए, क्योंकि अगर ब्लैक लिस्ट में आ गया तो उसको लोन नहीं मिल पाएगा। आ, और पिछले दो साल से एफ ए टी एफ जो है पाकिस्तान की गर्दन पकड़ के रखी हुई है उसने। इसी कारण से कुछ जो पीछे कुछ कदम उठाए हैं बड़ी मुश्किल से, तो उन्होंने कि किसी तरह से टेरर अपने जो अपने ऑर्गेनाइजेशन कुछ कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कर नहीं पाएंगे क्योंकि आपने जो पाले हैं जिनको आप कितना, क्योंकि अब वो बड़े हो चुके हैं, वो सांप बड़े हो चुके हैं, अब वो पाकिस्तान के जो शासन से बाहर निकल चुके हैं, तो पाकिस्तान के आर्मी के या पाकिस्तान के पास भी बस की बात नहीं है कि उनको कंट्रोल कर पाना। तो ये एफ ए टी एफ है। और सबसे बुरी बात ये हो गई अब उनके साथ कि इनके जो अब नए अध्यक्ष बने हैं वो टी राजा कुमार बन गए हैं, जो कि सिंगापुर के हैं, ठीक है, सिंगा सिंगापुर के तो हाँ सिंगापुर के हैं, ठीक है, सिंगापुर के हैं टी राजा कुमार, और बड़े ईमानदार और बड़े बढ़िया इंसान है। अब प्रॉब्लम क्या है कि पाकिस्तान बर्दाश्त नहीं कर पाता कि यार एक तो जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है वहां पर धीरे धीरे इंडियंस घुस रहे हैं। अब घुस क्या रहे हैं, या तो इंडियन या इंडियन ओरिजिन के लोग, ठीक है। अब टी राजा कुमार अगर एफ ए टी एफ में चले गए और उन और जैसे कि ब्रिटेन का प्रधानमंत्री अगर बन गया अगर इंडियन, वो इन्फोसिस के दामाद है, वो इन्फोसिस के मालिक नारायण मूर्ति हैं, उनका दामाद है, ठीक है। तो अब होता क्या कि सॉफ्ट कॉर्नर तो होता ही, वैसे बड़े प्रोफेशनल लोग होते हैं ये लोग, बड़े प्रोफेशनल हैं, ठीक है, ऐसा नहीं कि सिर्फ इसलिए कि इंडियन ओरिजिन के हैं तो ये कुछ गलत फैसला लेंगे, लेकिन सॉफ्ट पावर भी तो कुछ होती है, हर चीज हार्ड पावर थोड़ी ना होती है, सॉफ्ट पावर भी तो होती है कुछ। तो बस ये है। तो पाकिस्तान बड़ा दुखी है आजकल, मैं दुख देखा नहीं आता पाकिस्तान का, कभी क्या लगता है यार आओ मिल लो यार हमसे आ जाओ। <laughs> अब अब तरस आता है, अब अब गुस्सा नहीं आता, तरस आता है यार। इसलिए कहते हैं कि जलन जो होती है ना सबसे खराब चीज होती है, आत्मघाती चीज है जलन, किसी से जलना, चाहे वो इंसान किसी दूसरे इंसान से जल रहा हो या कोई देश दूसरे देश से जल रहा हो, सबसे खराब चीज है। मैंने जिस जिसको जिसने जलन रखी अपने मन के अंदर वो खुद ही मरा, बर्बाद हुआ है। पाकिस्तान कभी भी ये नहीं सोचा कि उसने उसको तरक्की करनी, वो सोचता कि इंडिया को किसी तरह पीछे कर दें, इंडिया को पीछे कर दें, यही कारण राय कभी नहीं बढ़ पाया, खुद ही पीछे खत्म हो गया बिल्कुल।
इस चक्कर में खुद पीछे होना।
अच्छा, इक्कीसवां क्वेश्चन है, which union ministry release S D G national indicator framework N I F progress report दो हज़ार बाईस? किस केंद्रीय मंत्रालय ने S D G national indicator framework प्रगति रिपोर्ट दो हज़ार बाईस जारी की है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहले तो बताओ एस डी जी क्या है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, पता होना चाहिए आपका एस डी जी क्या होते हैं, सुना है नहीं सुने?
हाँ। सतत विकास लक्ष्य।
सतत विकास लक्ष्य कितने हैं?
सेवेंटीन।
सत्रह हैं। ये लाइन पहले सत्रह होना चाहिए कि मतलब हम ये करेंगे, हम जीरो हंगर, जीरो पॉवर्टी, ये सब ऐसे कुछ अच्छे अच्छे आप ये रोज इकतीस तारीख को आप लोग एक वो बनाते हो रेजोल्यूशन, एक्सरसाइज करेंगे, एक घंटा पढ़ाई करेंगे, ठीक है, समोसे नहीं खाएंगे, शराब सिगरेट नहीं पिएंगे, लेकिन वो एक तारीख के बाद दो तारीख को इस तरह खराब हो जाता है, तो वो आपकी बात है। लेकिन एस डी जी ने ये यूनाइटेड नेशन ने किया हुआ है कि हम अगले कुछ सालों में हम इस चीज को अचीव करेंगे, दो हज़ार तीस तीस तक हम अचीव करेंगे, ठीक है। तो वो आ, ये तो यूनाइटेड नेशन लेवल का हो गया, कुछ स्टेट लेवल का भी हमारे हमारे देश के भी है। तो ये ministry of ministry of statistics and programme implementation है, इन्होंने इस चीज का बनाया हुआ है, ठीक है। अब ये इंपॉर्टेंट चीज है, ये समय के हम और पढ़ेंगे कि क्या क्या इसमें निकल के आएगा। यहां पे कहा रहा है कि professor P C Mahalanobis national award in official statistics दो हज़ार बाईस वाज आल्सो अवार्डेड। ये नाम सुना कभी? पीसी महालनोबिस कौन थे ये?
एक मॉडल इनका मॉडल आया, वो मॉडल आया ये उसमें पंचवर्षीय योजना नहीं है।
हाँ, मॉडल है। <laughs> अच्छा, ये स्टैटिस्टिशियन बहुत बड़े स्टैटिस्टिशियंस हैं। इंडिया की जो then है ना दुनिया में, अगर कभी आए कि इंडिया ने, इंडियंस ने क्या दिया, तो बहुत कुछ दिया है इंडियंस ने, लेकिन उसमें से एक ये बंदा पीसी महालनोबिस का भी नाम है, जिसने ये बताया था कि यूनाइटेड नेशन को कि किस तरह से कैलकुलेशन किया। मतलब अगर आपने ये रिपोर्ट तैयार कर रहे हो, जैसे मान लो आपने कहा कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट या कुछ इस तरह की रिपोर्ट कर रहे हो, तो वो उसका डेटा किस तरह से मतलब मैनेज किया जाएगा या किस फॉर्मूले के साथ वो चीजें आएंगी, वो जो तरीका है वो इन्होंने किया था ये। और मतलब ये बहुत ही बहुत ही रिनाउंड है, बहुत ही बड़े इनका दुनिया लेवल पे इनका नाम माना गया कि कोई तरीका तो बताया, कोई फॉर्मूला तो बताया कि हम कुछ अगर हम किसी का रैंकिंग कर रहे हैं या कुछ हम किसी को हम देख रहे हैं तो हमारे पास, क्योंकि होता क्या है, अब वैसे मान लो कि भ्रष्टाचार, करप्शन के ऊपर आ गया कि कौन सा कंट्री जो करप्ट है, तो ऐसा तो है नहीं कि ना सरकार या ऑर्गेनाइजेशन हर घर में जाकर देखेगी कि तुमने करप्शन किया कि नहीं किया, इस तरह से होता नहीं है। तो सर्वे होगा, उस सर्वे या, या सरकार की रिपोर्ट को किस तरह से ठीक किया जाए या किस तरह से मैनेज किया जाए, किस तरह कौन सा फॉर्मूला डाला जाए कि रैंकिंग बन सके, क्योंकि बहुत बात बहुत बड़ी हो रही है ना, चार बार दस लोगों की बात नहीं हो रही है। तो ये पीसी महालनोबिस की देन है, ये रही है, ठीक है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को ढंग से पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट है ये। Which Indian state has launch a new scheme, नारी को सलाम, नमन <laughs> सलाम <laughs> नारी को नमन, कौन? हिमाचल प्रदेश, ठीक है। हिमाचल प्रदेश ने नारी को नमन कर दिया भाई, ठीक है। क्या किया कि बस में जो है उसको फिफ्टी परसेंट किराया जो है मुफ्त है। मैं ट्रेन तो है नहीं हिमाचल प्रदेश में, नारियों के, अब देखो अब पुरुष बोलेंगे, बताओ पुरुष को नमन नहीं है, नारी को नमन है।
वैसे भी महिलाओं की सीट पे पुरुष ही तो कब्जा करके बैठे हैं।
महिलाओं की पुरुष, महिलाओं की
सीट पे जो लिखा रहता है तो उसमें वहाँ
हाँ, अच्छा अच्छा। और मान लो कि दो सीटें रिजर्व हैं, मान लो महिलाओं की दो सीटें रिजर्व हैं और मान लो दस महिला चढ़ गई, फिर महिला जाके पुरुष सीट में बैठ जाएगी, तब नहीं देखोगे?
कोई बात नहीं सर, कंडक्टर बढ़ जाता है।
कंडक्टर के तुम ड्राइवर की सीट पे बैठ जाओ आगे। The ninth army to army staff talk, सुनो, ninth army to army staff talks between the Australian Army and the Indian Army has conducted at which state? ऑस्ट्रेलियाई सेना और भारतीय सेना के बीच नवी आर्मी टू आर्मी स्टाफ वार्ता किस शहर में आयोजित की गई है? आंसर है देहरादून। ठीक है, देहरादून में की गई। अच्छा, अब ये से वो ये एक सवाल वैसे तो चलो ये करंट का है, लेकिन बाइलैटरल मीटिंग्स बहुत होती हैं, बाइलैटरल द्विपक्षीय अभ्यास, मिलिट्री एक्सरसाइज, तो ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं। ठीक है, ये सब एग्जाम में हजारों बार पूछी जाती हैं, तो इनको नजर रखना है। Which edition of Synergy Conference between Indian Army and Defense Accounts Department was held in New Delhi? भारतीय सेना और रक्षा लेखा विभाग के बीच सिनर्जी सम्मेलन कौन सा संस्करण नई दिल्ली में आयोजित किया गया है? ये किया गया है कौन सा है? चौथा संस्करण है ये, फोर्थ सिनर्जी कॉन्फ्रेंस दो हज़ार बाईस, जो कि इंडियन आर्मी और डिफेंस अकाउंट्स डिपार्टमेंट इन दोनों के बीच में हुआ है। खास बहुत इंपॉर्टेंट सवाल नहीं है ये। D B Patil international airport has been located in which state? D B Patil नाम सुना कभी? महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री रह चुके हैं ये। क्रिकेट स्टेडियम भी इनके नाम पे है और अब ये महाराष्ट्र में इनका एयरपोर्ट, इनके नाम का एयरपोर्ट ही बन रहा है। नवी मुंबई एयरपोर्ट जो है वो डीबी पाटिल के नाम पे बनेगा। ठीक है। Recently the Department of Telecommunication has been tied up with I T I Limited and with whom? हाल में दूरसंचार विभाग ने I T I limited और किसके साथ करार किया है? किसके साथ करार कर लिया भैया उन्होंने? बी एस एन एल के साथ करार कर लिया। अच्छा चलो ठीक है, चलो देखते हैं। Alluri Sitaraman Raju was a freedom fighter from which present day state? Alluri Sitaram Raju किस वर्तमान राज्य के स्वतंत्र? अब ये नाम सुना कभी इनका नाम अल्लूरी सीताराम राजू? नहीं सुना, नहीं सुना, बिल्कुल सुना, देखा ही नहीं। आर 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 देखी है?
हाँ हाँ हाँ, मूवी देखी नहीं सुना है।
आर आर देखी है?
ट्रिपल आर।
अरे गाना सुन पता है, देखा कुछ तो देखा ही होगा, are are picture देखी है तो जो उसमें जो रामचरण ने जो रोल किया है वो अल्लूरी सीताराम राजू, उसी का रोल किया हुआ उन्होंने। ठीक है, हाँ, तो ये आंध्र प्रदेश के हैं। ठीक है, तो आंध्र प्रदेश में ये है अल्लूरी सीताराम राजू हैं, ये जो रोल किया था। एक सौ पच्चीस वर्ष होने वाले हैं इनको। ठीक है, और ये इंपॉर्टेंट है। अच्छा देखो, सिविल सर्विसेज में कुछ टाइम बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। मान लो पच्चीसवीं वर्षगांठ, पचासवीं, पचहत्तरवीं, सौवीं, एक सौ पच्चीसवीं, पांच, इस तरह के जो होते हैं। तो जब ही समझ जाओ किसी का कुछ होने वाला है तो समझ जाना कि कुछ ना कुछ सवाल यूपीएससी में या pcs में आने वाला है, खासकर यूपीएससी में। तो एक सौ पच्चीसवीं है, हो सकता है कि आपको जैसे ये कुछ current affairs का बनाए। अब क्या अगर मोदी जी ने क्या किया है, तीस फीट ब्रॉन्ज स्टैचू बनाया है, तीस फुट का ब्रॉन्ज का स्टैचू बना दिया, ठीक है, उनकी अल्लूरी सीताराम राजू के उसके ऊपर। तो इस तरह से चीजें याद रखनी है कि हाँ।
ठीक है। कई चटनी, काई चटनी किस राज्य का लोकप्रिय भोजन है?
सर उड़ीसा।
हैं? उड़ीसा की है। चींटियों की होती है ये, बताया था क्या?
इन्होंने भी कल बताया था, इसको जी I tag मिला।
हाँ जटे में वही है, ठीक है, चटनी। अरे चींटियों की खा खाई आप लोगों ने?
नहीं नहीं सर, सर
तुमने तो खाई होगी, तुमने खाई होगी, अरे पास में ही तो है। चींटियों की, भैया गजब चीज है यार, हिंदुस्तान भी गजब है, हिंदुस्तान बहुत ही अजब है। ज्योग्राफिकल इंडिकेटर है ये, ठीक है। कुछ भी हो सकता है हिंदुस्तान के अंदर, मैंने देखा कुछ भी हमारे परसेप्शन से बिल्कुल उल्टा नहीं, मतलब जो हम मानते हैं वो तो है ही है, और हिंदुस्तान में ही खूबी है कि इसका बिल्कुल उल्टा भी पॉसिबल है यहां पर। ओह
कुछ भी खाते हैं।
यार पता है, यही तो खूबसूरती इस देश की है, यही तो डाइवर्सिटी है, यही तो है ना कि जो आप हो वो तो है ही है देश, लेकिन जो आप बिल्कुल नहीं हो वो भी है, वो भी है, ठीक है। Lisbon Declaration, which has been in the news in, in is associated with the uh, conservation of which entity? Lisbon Declaration जो खबरों में रहा किस संस्था के संरक्षण से जुड़ा हुआ है? किससे उड़ता है? ओशन से, समुद्रों से, ठीक है। The U N uh, Ocean Conference दो हज़ार बाईस concluded with the unanimous adoption of Lisbon, ये इंपॉर्टेंट है, Unanimous adoption of Lisbon Declaration किसने किया है? यूएन ओशन कॉन्फ्रेंस ने किया है। Our ocean our future our responsibility. More than एक सौ पचास country agree to scale up science based and innovation action to address the ocean energy emergency. कि भाई एक सौ पचास देशों ने साइन किया है लिस्बन डिक्लेरेशन, ये इंपॉर्टेंट है लिस्बन डिक्लेरेशन, समझ लेना। जैसे मैंने स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस था ना, उसमें ये लिस्बन डिक्लेरेशन है ये, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां पर समुद्र से जुड़ा हुआ है, उसके संरक्षण की बात हो रही है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ध्यान रखना इस बात का, लिस्बन वाला भूलना नहीं। Which union ministry release states startup ranking दो हज़ार एक, किस मंत्रालय ने किया हुआ है?
M S M E
देखें यार, यह है ministry of commerce and industries. Ranking आती है बहुत बार आपको इस तरह की, ठीक है। बेस्ट परफॉर्मर कौन से हैं? गुजरात, कर्नाटक टॉप परफॉर्मर है, केरल, महाराष्ट्र, उड़ीसा, तेलंगाना लीडर रहे हैं, मतलब अलग अलग कैटेगरीज हैं ये, ठीक है। फिर एस्पायरिंग लीडर्स कौन कौन से, इमरजेंसी इमर्जिंग स्टेटअप इकोसिस्टम जो है वो रहे हुए हैं, ठीक है।
लीडर्स लीडर्स लास्ट
यूबी इसमें आ गया, हम्म हाँ हाँ लीडर्स में मुझे तो, मुझे तो लगता है कंसोलेशन प्राइज है ये, संभावना पुरस्कार। <laughs> उन्होंने फर्स्ट सेकंड थर्ड नहीं लिखा हुआ है, तो कैटेगरी कंसोलेशन प्राइज वो बुरा ना माने कि चलो यार दो नहीं ले लो, अच्छा ले लो, तो सबको किसी ने किसी में डाल दिया।
किसी ना किसी में तो आएगा।
What is the theme of Digital India Week दो हज़ार बाईस?
Digital digital India week दो हज़ार बाईस का विषय क्या रहा है भैया? क्या है? कैटलाइजिंग न्यू इंडिया डेकेड, ठीक है, ये वो है, इसका थीम है ये, ठीक है। Digital India Week is catalyzing new India's decade. The Prime Minister also launched Digital India Bhashini to enable easy access to internet and digital services in Indian languages. चलो ठीक है। According to the Knight Frank's Asia Pacific Sustainability Index दो हज़ार इक्कीस। अच्छा, अब, अब एक चीज और सुनो, अब ना सिर्फ यूनाइटेड नेशन तक ही मत समझ लेना कि ऑर्गेनाइजेशन जो है वो सिर्फ यूनाइटेड नेशन के ही सवाल बनते हैं। कभी कभी कुछ ऐसी संस्थाएं भी होती हैं जो इंपॉर्टेंट हैं बट एग्जाम्स में ज्यादा नहीं पूछी गई है, लेकिन अब धीरे धीरे पूछे जाने लगी हैं। जैसे कि यहाँ पे क्या है, Knight Frank's Asia Pacific Sustainability Index है। हम लोग क्या करते हैं, बहुत से बहुत यूनाइटेड नेशन का पढ़ लिया कि यूनाइटेड नेशन ने जो अपना एस डी जी बनाया या उसके ही पढ़ लिया, लेकिन कभी कभी कुछ संस्थाएं जो हैं अब सवाल ऐसे बनने लगे हैं, ठीक है। अब कोई किसी यूनिवर्सिटी ने करा दिया, किसी किसी ऑर्गेनाइजेशन ने करा दिया, संस्था ने करा दिया, ठीक है, तो ध्यान रखना पड़ेगा हम लोगों को। According to the Knight Frank's Asia Pacific Sustainability Index दो हज़ार इक्कीस, which Indian city ranked fourteenth in the A P S C region in the gold standard category? कौन सी है? बंगलुरु,
हाँ
बंगलुरु है, ठीक है।
सर, गोल्ड क्या हुआ?
टॉप सस्टेनेबिलिटी, इसकी इनकी वही जैसे हमारे यहाँ लीडर ग्रुप था ना, कैटेगरी थी, gold gold standard category in terms of compliance with sustainability norms in the development of commerce real estate.
अच्छा,
स्वर्ण मानक श्रेणी में एपीसी क्षेत्र के शीर्ष बीस शहरों की सूची में बेंगलुरु चौदह स्थान पर है। सिल्वर स्टैंडर्ड कैटेगरी में दिल्ली में दिल्ली सत्रहवें, हैदराबाद अठारहवें, मुंबई बीसवें स्थान पर है, ठीक है। अचल वाणिज्य की अचल संपत्ति के विकास में स्थिरता मानदंडों के लिए, ठीक है। Prime Minister Narendra Modi participated in the क्या है ये Udyami Bharat programme and launch R A M P programme. What is the full form of R A M P? क्या फुल फॉर्म है बताओ? Prime Minister Narendra Modi participated in the Udyami Bharat programme and launch R A M P programme. हाँ, इसका है rising and accelerating M S M E. M S M E का मतलब क्या होता है?
वो मीडियम, स्मॉल, माइक्रो और
अब आपका सवाल क्या है, आपको ना ये याद रखना है,
लघु सूक्ष्म
micro micro M S small medium, ठीक है, मीडियम एम एस एम ई, ठीक है, एंटरप्राइज मतलब कि बिजनेस, ठीक है।
मध्यम।
अब आपको यहां पे ये करना है कि ये है क्या, micro means micro, but but the what the mean of micro? कोई कंपनी माइक्रो है तो क्यों है, क्यों माइक्रो है?
वो तो छोटी स्तर पर काम
तो छोटे का मतलब क्या होता है? छोटे का मतलब क्या है?
मतलब कि
हाँ तो क्या है, तो किस किस टर्नओवर से करोगे ना, टर्न टर्नओवर हो गया या कितने लोग उसके एम्प्लॉयड हैं, उसी तरह आप देखोगे ना कि कोई कोई चीज छोटी है बड़ी है।
हाँ,
भाई या तो पैसा कितना कमा रहा है, कुछ कितना पैसा कमाया, जैसे कि हमें महारत्न नवरत्न ये होते हैं, तो वो वो कितना टर्नओवर करते हैं उसके ऊपर आता है वो कि कितना टर्नओवर है और कितना प्रॉफिट है वो, ठीक है। या आपको महारत्न, नवरत्न और मिनी मिनी रत्न, इन तीनों के बारे में पता होना चाहिए, खासकर महारत्न कौन कौन सी कंपनीज हैं, ठीक है। और ये भी पता होना चाहिए कि महारत्न और नवरत्न में क्या फर्क है, ठीक है। यहां पर आपको देखना, ये आपका काम है कि कि माइक्रो जो बोल रहे हैं ये वो माइक्रो का मतलब क्या है, किस कंपनी सरकार ने किसको बोला माइक्रो बोला कि, कि भाई चार पांच तीन चार लोग जो काम करेंगे बस वही। अगर किसी गृह, गृह वो है गृह उद्योग है, पापड़ बनाने वाला है, ठीक है, तो गृह उद्योग हो गया, या पंद्रह बीस लोगों ने एक छोटी सी फैक्ट्री में काम कर रहे हैं तो माइक्रो हो गया।
दस लाख तक का इन्वेस्टमेंट और पाँच करोड़ तक का।
इस तरह की यही मैं बात कर रहा हूं आपसे कि आपको इस सब चीजों का ढंग से पढ़ लेना सर, ठीक है। What is the G S T rate that will be levied on the fees charged by banks for the issue of checks? Cheque जारी करने के लिए बैंकों द्वारा जारी किए जाने वाले शुल्क पर लगने वाले जीएसटी दर क्या है? बैंकों द्वारा जा, बैंकों द्वारा जारी किए जाने वाले शुल्क पर लगने वाले जीएसटी दर वो अठारह परसेंट है, ठीक है। जीएसटी में अच्छा forty seven G S T council meeting under chairmanship of union minister and finance corporate Nirmala Sitharaman ने in the meeting G S T on L E D lamps, lights, features and their metal printed circuits board raise of अठारह परसेंट अठारह परसेंट कर दिया। Which state U T pass bills to hike salaries by over छियासठ percent of its member? किस यूनियन टेरिटरी या स्टेट्स ने अपने लोगों को, अपने एमएलए को साठ छियासठ परसेंट सैलरी बढ़ा दी भाई?
एक ही
कौन है? दिल्ली। दिल्ली में छियासठ परसेंट लोगों को छियासठ परसेंट उनकी सैलरी बढ़ गई है। किसकी बढ़ी है? स्पीकर, एमएलए की वगैरह की, पब्लिक की नहीं बढ़ी है,
अपनी बढ़ा रहे।
अपनी बढ़ा है, ठीक है। अरे तो अब लोकसभा में तो बढ़ी थी सैलरी, तो बढ़ी जाती है यार। नेता को पैसा पैसे की बहुत जरूरत पड़ती है, सही बताऊं आपको, ये कहने की बातें हैं, मैं बहुत ही मतलब आपको आम आदमी समझ नहीं पाता है। आप जब भी नेता नेता बनना हमारे देश में आसान काम नहीं है, ठीक है। नेता अगर आप बन रहे हो, जैसे मान लो आप एमएलए भी हो गए अपने क्षेत्र के, तो मान के चलो कि एक दिन में कम से कम आप पांच या दस जगह तो आप जाके भाषण दोगे आप, मोटा मोटा। अगर एमपी बन गए तो पांच दस जगह बीस जगह बुलाए जाओगे, जहां पे आप जा पाओगे पांच छह जगह पे जा पाओगे दिन भर में। और आप जहां जाओगे वहां पर आप उस तरीके से जाओगे, कभी आप कुछ किसी को हेल्प करने के लिए, मतलब कुछ जहां जाओगे वहां कुछ तो आप डोनेट करके आओगे, कुछ करोगे। वैसे सांसद निधि होती है, सब निधि होती है, लेकिन जो समझदार लोग, मतलब बहुत ही वैसी बात कर रहा हूं मैं कि आ, मैं ने, नेताओं को डिफेंड नहीं कर रहा, लेकिन एक प्रैक्टिकल बात बोल रहा हूं कि अगर आप जो भी ने, आदमी नेता बनता है, लोगों से मिलना मिलाना और ये इतना ज्यादा खर्चीला काम है कि उनको पैसे की जरूरत पड़ती है, और उसमें सैलरी होती है बहुत कम। अगर हमारा सैलरी है कि पचास हजार साठ हजार रुपये हो जाएगी तो वो नेता बन ही नहीं पाएगा, वो नेता सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा वो।
इसलिए नेताओं का आप देखो सैलरी बढ़ जाती है लोगों की, तो वो भी आप खुद आप सोचो ना कि एक आम आदमी के सैलरी चालीस पचास हजार रुपए होती है तो क्या होती है, वो कुछ होती है? आप आप कभी चाहता नहीं कोई आम आदमी की घर में मेहमान आ जाए, कोई अगर कोई मेहमान आ जाएगा तो उसका बजट बिगड़ जाता है। और नेता का तो काम ही है कि दिन में वो बीस लोगों से मिले, नेता का तो काम ही है बीस लोगों से मिले, और अगर बीस लोगों से मिलकर से चाय पी रहा है खाली वो, तो कितना खर्चा हो रहा है, ठीक है। तो मतलब ये ये उन लोगों ने बताया है कि जो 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 सचमुच नेता हैं और अपने दुख बयां किया, कहता हमारा तो कोई दुख सुनते हैं, सबको लगता है कि नेता पता नहीं कितना पैसा कमा रहा है। <laughs> नेता ने which institutions recently released compendium of Ayush practices to the manage COVID nineteen? हाल ही में एक संस्था ने कोविड नाइनटीन के प्रबंधन के लिए आयुष प्रथाओं को संग्रह कर लिया है, नीति आयोग ने किया हुआ है, ठीक है। Which institution has launched portal named Pariksha Sangam? ये इंपॉर्टेंट है, किसने किया है परीक्षा संगम? कौन से पोर्टल ने किया है? सीबीएसई ने किया है। सीबीएसई ने परीक्षा क्या था, परीक्षा संगम संगम किया हुआ है। Which institution conducts O B I C S, order book, inventories and capacity utilization survey of manufacturing companies? कौन संस्था निर्माण कंपनियों का ओबिकस ऑर्डर बुक, इन्वेंट्री और क्षमता उपयोग करती है? I think D P I I T है ये, ठीक है, सॉरी आरबीआई कराती है, सॉरी मुझसे गलती हो गई। Reserve Bank has launched next round for its order books, inventories, capacity utilization survey, OBICUS. Manufacturing manufacturing companies कौन सी होती हैं? मैन्युफैक्चरिंग क्या होता है? हम्म विनिर्माण कंपनियां।
बनाना किसी
तो क्या सामान क्या बनाती हैं?
मैन्युफैक्चर जो करती है सामान का जो।
हाँ, सामान बनाने वाले, ठीक है, जो बड़े बड़े सामान बनाती हैं उनका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर बोलते हैं। Who has received the Shirvani Award at N R I World Summit twenty twenty-two in the United Kingdom for her contribution in the field of art? कला के क्षेत्र में योगदान के लिए यूनाइटेड किंगडम में N R I world summit दो हज़ार बाईस में शिरोमणि पुरस्कार किसे मिला है? माइकल पुनेवाला। नहीं, क्या है, रश्मि साहो, रश्मि साहो, माइकल नहीं, इसे इसमें गड़बड़ है, माइकल पुनेवाला ही मिला है, देखो हाँ, गलत तो यहाँ पे लिखा हुआ है, माइकल पुनेवाला को मिला, फोटो मैंने उसके लगाई है यार, ठीक है।
हाँ, लिखा है हिंदी में वही।
तो Michael Poonawalla has received the Shiromani Award at N R I World Summit twenty twenty-two in United Kingdom for her contribution to the field of art, ठीक है। Who was appointed air officer commanding in chief A O C in C of prestigious center Central Air Command C S C to the Indian Air Force? भारतीय वायुसेना में प्रतिष्ठित सेंट्रल एयर कमांड के air officer commanding in chief के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? कौन है भाई? तो क्वेश्चन ही गायब हो गया। हम्म Marshal Air Marshal A P Singh has appointed as the air officer commanding in chief prestigious centre command for, ये है बस, ये कौन सा समांतन, ठीक है। एक क्वेश्चन और रह गया, छोड़ो, ठीक है। ये कुछ चालीस बयालीस क्वेश्चन है आप लोगों के लिए एक हफ्ते का जो भी current affairs बना इंपॉर्टेंट, कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कुछ हल्का कम इंपॉर्टेंट है, लेकिन लगभग जितने भी चीजें थी वो कवर कर ली हैं। अब पढ़ना आपकी जिम्मेदारी है।